नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। लेखपाल भर्ती परीक्षा हेतु हमने जो है ग्रामीण जानकारी को पढ़ना शुरू किया था हम लोगों ने, उसी श्रृंखला में आज ये तीसरा लेक्चर है और आज हम बात करेंगे ग्रामीण विकास की आरंभिक योजनाएं। आरंभिक योजनाएं यानी वो योजनाएं जो स्वतंत्रता से पहले शुरू की गई, यानी ग्रामीण विकास करने के लिए कुछ स्वतंत्रता पूर्व प्रयास हुए थे जो बहुत ही प्रसिद्ध हैं इतिहास में, और इसको जो है हम लोग इतिहास में भी पढ़ते हैं और जो है इकोनॉमिक्स के अंतर्गत भी इसका अध्ययन करते हैं। तो वो जो फेमस योजनाएं हैं उनसे भी प्रश्न प्रायः पूछे जाते हैं। तो आज़ादी के पहले शुरू हुई कौन कौन सी योजनाएं थीं उसके बारे में हम इस वीडियो में जानेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले हम बता दें कि राजस्व लेखपाल भर्ती परीक्षा, जिसका विज्ञापन आने की शीघ्र संभावना है, बार बार जो है ऐसे समाचार जो है पेपर में आ रहे हैं, तो नोटिफिकेशन का इंतज़ार किए बगैर, क्योंकि हमको अगर किसी भी परीक्षा की तैयारी करनी है तो नोटिफिकेशन देख के हम पढ़ना शुरू करेंगे, ये कहीं पर भी एक अच्छी रणनीति नहीं मानी जा सकती है। इसलिए अगर ये 1-2 महीना डिले होके भी आता है, 2-4 महीने भी डिले होके आता है, फिर भी हमको अपनी तैयारी रखनी चाहिए, क्योंकि आप देख रहे हैं जिस तरह से देश संकट के काल से गुजर रहा है और नौकरियों में काफ़ी हद तक जो है कटौती होने की उम्मीद है, और ऐसा बार बार जो है प्रचारित किया जा रहा है कि नौकरियां कम हो जाएंगी या नई वैकेंसीज नहीं आएगी। उसके बीच भी जो है यहाँ पर ये निश्चित है कि लेखपाल की वैकेंसी आनी है, क्योंकि शासन में लगातार इसके बारे में चर्चा हो रही है, वहाँ से प्रेशर बनाया जा रहा है नीचे विभाग पर। तो हमको बिना इसका इंतज़ार किए हमने 3 महीने का ये क्रैश कोर्स लॉन्च किया है, जो वीडियो कोर्स है और decode EXAM की ये पहला प्रयास है वीडियो कोर्स का, और इसमें बेहतरीन शिक्षक हैं, मैं भी उसमें शामिल हूँ। एक पार्ट जो है ग्रामीण विकास वाला पूरा मैं देख रहा हूँ, इसके अलावा जो है अन्य शिक्षक हैं जिनका आप समय समय पर डेमो देखते रहते हैं। तो उसमें पूरा वीडियो कोर्स है, वीडियो से जुड़े हुए नोट्स जो वीडियो में पढ़ाया जाएगा वो आपको नोट्स के फॉर्म में भी दे दिया जाएगा। साथ ही में जो है आपको टेस्ट सीरीज भी मिलेगी, 10 टेस्ट सीरीज जो कि एग्ज़ाम के जो है 1 महीना पहले कराई जाएगी। तो इस तरह से ये कंप्लीट क्रैश कोर्स है लेखपाल एग्ज़ाम में। 90 दिन में आप जो है अपनी संपूर्ण तैयारी कर सकते हैं इस क्रैश कोर्स प्रोग्राम से जुड़कर। तो इससे जुड़ना कैसे है उसके लिए आपके सामने नंबर लिया हुआ है 9506742546, और लेखपाल लिखकर आप इस पे जो है whatsapp कर दीजिए या सीधे कॉल करके भी जानकारी ले सकते हैं। वैकेंसीज बहुत कम आती है, आप सभी जानते हैं, आयोग का रवैया भी जानते हैं। तो ऐसे में आपको करना ये चाहिए या आपकी सोच ये होनी चाहिए कि इस बार जैसे ही ये वैकेंसी आए इसी में जो है आप अपनी एक सीट पक्की कर लें। इसके लिए क्या करना होगा, आपको पहले से इंतज़ार नहीं करना होगा कि हम जब नोटिफिकेशन आ जाएगा, जब हम उसकी शक्ल देख लेंगे तब हम पढ़ना शुरू करेंगे, या उसके बाद ही जो है कोई निर्णय लेंगे कि हमको किस तरह से पढ़ना है। इस महामारी में यानी कोविड-19 की महामारी में कोचिंग्स पे भी बहुत सारा संकट आ गया। आप जानते हैं ऑफलाइन पढ़ना भी जो है बहुत ही मुश्किल हो जाएगा आगे के काफ़ी समय तक जो है। इसी के दृष्टिगत जो है ये ऑनलाइन कोर्स शुरू किया गया है। तो अगर आप उचित समझते हैं और इस चैनल के कंटेंट से अगर आप कभी प्रभावित हुए हैं आज तक, अगर आपको पसंद आया हो तो निश्चित रूप से आप इससे जुड़ सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले जो है हम चार्ट के माध्यम से ये देखेंगे, क्योंकि आपको फैक्ट तो याद करने ही करने हैं, बिना फैक्ट याद किए, क्योंकि सीधा सीधा प्रश्न पूछ लिया जाएगा आपसे कि गुड़गांव परियोजना किस वर्ष आरंभ की गई थी, या इसके सूत्रधार कौन थे, इसके प्रणेता कौन थे, या गुड़गांव योजना किस राज्य से संबंधित है। इस तरह का कोई भी प्रश्न आपके जो है एग्जाम में पूछा जा सकता है, संभावित है। तो हम जो है 1921 की पहली योजना लेते हैं, जिसका ये सभी फेमस योजनाएं हैं, श्रीनिकेत परियोजना। अब ये श्रीनिकेत परियोजना 1921 की है और श्री रविंद्रनाथ टैगोर के द्वारा शुरू की गई थी। ये जो है सबसे बड़ी विशेषता है इसकी। तो आपको प्रणेता या सूत्रधार का नाम याद रखना बहुत ज़रूरी है। और ये श्रीनिकेतन नामक स्थान है पश्चिम बंगाल में, वहाँ पर इसको लॉन्च किया गया था। अब इसके अंदर क्या है अभी हम विस्तृत रूप से इन सब चीज़ों को आगे देखेंगे। उसके बाद जो है दूसरी परियोजना है मार्तांडम परियोजना। मार्तांडम परियोजना भी जो है 1921 में ही प्रारंभ हुई थी और डॉक्टर स्पेंसर हैच ने जो है इसको शुरू किया था। अब ये मार्तांडम जो जगह है ये कन्याकुमारी में कहीं पर है और ये केरल और तमिलनाडु के बॉर्डर पे पड़ता है। तो कुछ जगह आपको केरल लिखा दिख जाएगा, कुछ जगह तमिलनाडु लिखा दिख जाएगा। तो मूलतः आपको ये जानना है कि ये जो है कन्याकुमारी में है और इस जगह का नाम मार्तंडम था, उसी के नाम पर जो है इसका नाम मार्तांडम परियोजना पड़ा जो है, जिसके प्रणेता हैं डॉक्टर स्पेंसर हैच। अगली परियोजना क्या है, गुड़गांव परियोजना। गुड़गांव परियोजना 1927 में लॉन्च हुई थी FL Bryan के द्वारा। FL Bryan ने इसको गुड़गांव, जिसका आज नाम है गुरुग्राम, और ये हरियाणा राज्य की योजना थी। अगली योजना है बड़ौदा परियोजना। तब जो है जो बड़ौदा स्टेट होती थी, प्रिंसली स्टेट, उसमें इसको लॉन्च किया गया था 1932 में। BT Krishnamachari के द्वारा इसको लॉन्च किया गया था बड़ौदा परियोजना को। और ये जो इसका क्षेत्र था वो कोसाला नामक जगह है बड़ौदा स्टेट में, बड़ौदा राज्य में, जो वहाँ का उस समय जो है मतलब प्रिंसली स्टेट था जो है उसमें गुजरात राज्य में।
फिर सेवाग्राम परियोजना, शायद ही कोई हो जिसको इसके बारे में ना पता हो, क्योंकि सेवाग्राम जो है महात्मा गांधी जी से जुड़ा हुआ है और ये कहाँ पर है? वर्धा में है, जहाँ पर अभी हाल ही में कुछ नई योजनाएं भी शुरू करने के लिए जो है प्रधानमंत्री के द्वारा घोषणा की गई है। तो साबरमती आश्रम का जितना ज़्यादा महत्व है गांधी जी के जीवन में या गांधी जी से जितना ज़्यादा वो जुड़ा हुआ है, तो गांधी जी के जीवन का जो अंतिम जो है 10-15 साल था वो जो है सेवाग्राम नामक आश्रम से जुड़ा था और वहीं पर जो है सेवाग्राम परियोजना को शुरू किया गया था। 1936 में ये शुरू हुई थी महात्मा गांधी जी के द्वारा और ये वर्धा गुजरात में स्थित है। अगली योजना है फिरका विकास परियोजना। तो फिरका जो है कुछ गांव के समूहों को कहते हैं, इसके बारे में भी हम पढ़ने ही जा रहे हैं। 1947 में शुरू हुई थी मद्रास राज्य में, मद्रास क्षेत्र में, जो कि वर्तमान तमिलनाडु में आता है। इटावा परियोजना बहुत ही फेमस है, कई बार पेपर में पूछा गया है, यूपी स्पेशल में पूछा जा चुका है। 1948 में इसको लॉन्च किया गया था अल्बर्ट मायर के द्वारा, जो अंग्रेज अधिकारी थे। इस योजना को महेवा नामक एक ग्राम है इटावा में, जो कि उत्तर प्रदेश राज्य में आता है, वहां पर लॉन्च किया गया था। तो इटावा जिला होने के कारण जो है इस जिले का, इस परियोजना का नाम जो है इटावा परियोजना रखा गया था। आगे चलते हैं, नीलोखेड़ी परियोजना बहुत ही महत्वपूर्ण है, भले ही स्वतंत्रता के बाद है, लेकिन यहाँ पर स्वतंत्रता पूर्व कहने का आशय ये है कि जब जो है भारत में सामुदायिक विकास कार्यक्रम 1952 में शुरू हुआ या पहली पंचवर्षीय योजना भी शुरू हुई, उससे पूर्व की योजनाओं की हम बात कर रहे हैं। तो नीलोखेड़ी परियोजना 1949 में शुरू हुई। इसके शुरुआतकर्ता या जो है प्रणेता जो थे वो SK day साहब थे और ये नीलाखेड़ी नामक स्थान है हरियाणा में, वहाँ पर जो है इसका शुभारंभ हुआ था। अगली परियोजना हमारी है भूदान परियोजना, जिसको आप लोग जानते हैं। भूदान और ग्रामदान ये दोनों ही जो है एक ही से जुड़ी हुई, यानी एक ही कड़ी की परियोजनाएं हैं। दोनों ही आचार्य विनोबा भावे के द्वारा शुरू की गई थी और 1951 में भूदान योजना शुरू की गई थी और उसी तर्ज पे जो है 1952 में ग्रामदान परियोजना शुरू की गई थी। तो नाम से स्पष्ट है, भूदान में जो है भूमि का दान मांगते थे, उसके बाद जो है ग्राम दान में जो है पूरे पूरी ग्राम का दान मांगे जाने लगा। बाकी डिटेल आगे हम पढ़ने जा रहे हैं। और ये संपूर्ण भारत में चली थी, ना कि किसी एक विशेष क्षेत्र में। उसके बाद आ गई लास्ट में सामुदायिक विकास परियोजना 1952 में, जिसको हम भारत की जो है आज़ाद भारत की पहली व्यवस्थित जो है ग्रामीण विकास की परियोजना कह सकते हैं। और ये योजना आयोग, चूंकि उसका गठन हो चुका था, योजना आयोग द्वारा संपूर्ण भारत में शुरू किया गया था।
तो अब हम शुरू करते हैं श्री निकेतन परियोजना, जो हमारी पहली परियोजना है, और इसको जो है आपको पूरा का पूरा ध्यान से इसके बारे में समझना है क्योंकि क्वेश्चन कहीं से भी बन सकता है। तो श्री निकेतन 1921 की परियोजना है, पश्चिम बंगाल में कोलकाता से लगभग 100 किलोमीटर दूर पर स्थित है। ये श्री निकेतन जो स्थान है, यहाँ पर एक जो है आश्रम भी है, संस्था जैसा है ये। तो ये पश्चिम बंगाल में कोलकाता से लगभग 100 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। यह क्षेत्र सामाजिक, आर्थिक, राजनैतिक दृष्टि से बहुत ही पिछड़ा हुआ क्षेत्र था। श्री रविन्द्रनाथ टैगोर द्वारा समाजशास्त्री CLM Hurst से सहयोग लेकर सन 1920 में एक ग्रामीण विकास परियोजना की शुरुआत की गई थी। यह योजना प्रारंभ में 8 ग्रामों के समूह में शुरू की गई और बाद में इसका 15 ग्रामों में प्रसार किया गया। तो यहाँ पर 1920 लिखा है, इससे आपको कंफ्यूजन क्रिएट हो रहा होगा, लेकिन इसमें कंफ्यूज होने की आवश्यकता नहीं है। जो रविन्द्रनाथ टैगोर ने उस समय योजना प्रारंभिक शुरू की गई थी वो 1920 में उसकी रूपरेखा तैयार कर ली गई थी, लेकिन जो इसको नाम दिया गया श्री निकेतन परियोजना जो विधिवत शुरू हुई वो जाके 1921 में ही शुरू हुई थी। अब इस योजना के प्रमुख लक्ष्य क्या हैं, क्योंकि कोई भी योजना होती है तो उसके कुछ जो है प्रमुख लक्ष्य होते हैं। लोगों में अपने स्वयं के विकास प्रक्रिया में भाग लेने हेतु रुचि पैदा करना, एक तो इसका ये लक्ष्य हो गया। लोगों को अपने स्वयं के संसाधन विकसित करने के दृष्टिकोण से मदद करना, यानी इसमें जो है स्वयं के संसाधन, स्वयं की रुचि, इन सब पर ध्यान दिया गया, क्योंकि इसमें यह माना गया कि जो है जिसको भी विकसित होना, यानी हम ग्रामीण विकास की बात कर रहे हैं तो उसमें लाभार्थी कौन है, उसमें किसान लाभार्थी है, और किसान लाभार्थी है तो उसको स्वयं जो है अपने संसाधन विकसित करने होंगे, लेकिन उसके संसाधन विकसित करने में मदद कौन करेगी, ये योजना करेगी। यानी सपोर्ट यहाँ से दिया जाएगा, लेकिन प्रयास जो है स्वयं के संसाधन को बनाने के लिए वो जो है लाभार्थी को स्वयं करना पड़ेगा। ऐसा नहीं होगा कि कोई बाहरी आएगा दानदाता और उनको उठा के जो है कुछ हजार रुपए या जो है कोई किसी अन्य तरह की मदद पकड़ा देगा और जो है वहाँ से चला जाएगा। जो स्वयं विकसित होना चाहता है उसके पास जिन चीज़ों की कमी है उसको सपोर्ट के फॉर्म में ये योजना शुरू की गई थी। फिर समुदाय में से नेतृत्व विकसित करना, जो लोगों को अपनी विकासशील प्रक्रिया में मार्गदर्शन कर सकें। अब इसका तीसरा उद्देश्य ये था कि जो हमने चिन्हित समुदाय, जैसे यहाँ पर बात की गई कि 8 गांव चुने गए थे श्री निकेतन के आसपास, तो 8 गांव में से जो है कुछ लोगों को, मान लीजिए 8 गांव है तो एक एक गांव का एक एक मुखिया बना दिया गया कि आप यहाँ के इंचार्ज हैं और आप जो है इस गांव के हिसाब से यहाँ की समस्याएं देखिए, यहाँ किन संसाधनों की ज़रूरत है उसके बारे में बताइए, वो उपलब्ध कराया जाएगा और लोगों को जागरूक करिए। टैगोर जी का ध्येय 4 सिद्धांतों पर आधारित था।
स्वरुचि मतलब खुद का इंटरेस्ट, सेल्फ इंटरेस्ट, क्योंकि अगर आपको विकसित होना है तो आपकी पहली रुचि जो है होनी चाहिए खुद से। आपको कोई और जो है नहीं प्रेरित करेगा, आप स्वयं प्रेरित हो कि आपको विकसित होना है। तो पहली चीज़ क्या हुई? स्वरुचि हुई। दूसरी, आत्मसम्मान होना चाहिए आपके अंदर। तीसरी बात क्या होनी चाहिए? आत्मनिर्भरता उत्पन्न करना है। ये आत्मनिर्भरता ये योजना उत्पन्न करेगी। और काम में आनंद महसूस करना, क्योंकि वो हर काम जो है हमारे लिए अच्छा नहीं होता है जिसको करने में हम आनंद नहीं महसूस करते हैं। क्योंकि अगर हम मान लीजिए पढ़ा रहे हैं, आप पढ़ रहे हैं, या आप कोई बिजनेस करते हैं, किसी तरह का व्यापार करते हैं, आप अगर उसमें आपका दिल नहीं लगता है, आप हृदय से उस काम को स्वीकार नहीं करते हैं, उस काम को करना पसंद नहीं करते हैं, तो आप उसको बहुत ज़्यादा समय तक नहीं कर पाएंगे। कुछ दिनों तक आप उसको ढो सकते हैं, लेकिन उसको जीवन भर आप नहीं ढो पाएंगे। या दिल से ना करने के कारण आप उसमें जो है, जो जिस लक्ष्य से, जिस तेज़ी से आपको तरक्की करनी चाहिए वो नहीं कर पाएंगे। फिर लेकिन यह योजना व्यक्ति केंद्रित होने के कारण ज़्यादा दिन नहीं चल सकी और टैगोर जी के देहावसान के बाद जो है ये योजना भी मृत प्राय हो गई। तो ये सब चीज़ें तो हुई, लेकिन आखिरी में इसकी असफलता के क्या कारण थे कि ये योजना व्यक्ति केंद्रित थी, यानी जो है ये एक एक किसान के विकास के बारे में बात करती थी कि उनको जो है क्या चाहिए, हल चाहिए, तो उनको हल उपलब्ध करा दिया गया। उनको उर्वरक नहीं है उनके पास जो है ज़मीन बंजर है तो उनको थोड़ी सी दूसरे से मदद दिला के ज़मीन दिला दी गई। यानी जितनी किसान उतनी समस्याएं और उतने उनके समाधान। तो कुल मिला के ये योजना क्या थी, ये जो है पर्सन फोकस दी, यानी व्यक्ति केंद्रित होने के कारण जो है ज़्यादा दिन नहीं चल पाई। अगली परियोजना बहुत ही फेमस है, कई बार इसका ईयर भी पूछा गया है। तो 1921 में ये हुई थी, ये तो आप आसानी से याद कर लीजिए। और किसने शुरू किया था ये भी पूछा जाता है। तो ईसाई युवक संघ, हमने इतिहास में पढ़ा होगा, ईसाई युवक संघ जिसको इंग्लिश में क्या कहेंगे, यंग मेंस क्रिश्चियन एसोसिएशन, इसने 1921 में मार्थंडम, जो कि कन्याकुमारी में एक जिला है, कन्याकुमारी जिले में एक स्थान है, इसमें डॉक्टर स्पेंसर हैच के नेतृत्व में प्रयोग के तौर में एक विकास कार्यक्रम प्रारंभ किया गया था। इसको मार्तांडम भी कहते हैं और कहीं कहीं किताबों में आप जो है मारथंडम भी लिखा पढ़ेंगे, दोनों चीज एक ही है, इसलिए कंफ्यूज होने की आवश्यकता नहीं है। लेकिन प्रचलित शब्द जो है जो आपको मिलेगा वो मार्तांडम लिखा मिलेगा। इसका उद्देश्य क्या था? आत्मा, मन और शरीर के त्रिस्तरीय विकास को प्रतीकात्मक रूप में प्रस्तुत करने तथा विकास का प्रतीक एक 5 पक्षीय कार्यक्रम के रूप में विकसित करना था। तो ये तो स्पिरिचुअल बात हो गई कि आत्मा, मन और शरीर जैसे तीन अंग होते हैं, उसी तरह से विकास के जो है हम त्रिस्तरीय विकास की कल्पना करते हैं। तो इसका जो है विकास का जो मोटिव क्या था वो त्रिस्तरीय विकास था। और विकास का प्रतीक एक पांच पक्षीय कार्यक्रम, इसमें जो कार्यक्रम चलाया गया वो क्या था, पांच पक्षीय कार्यक्रम था। उसमें न केवल आध्यात्मिक, मानसिक और शारीरिक बल्कि आर्थिक और सामाजिक पक्ष को भी विकसित करना था। तो ये पांच पक्षी कौन कौन से हो गए, आध्यात्मिक, मानसिक और शारीरिक, ये तो जो है व्यक्तिगत लेवल पे हो गया। उसके अलावा आर्थिक और सामाजिक पक्ष को भी विकसित करना था। अमेरिकी कृषि विशेषज्ञ डॉक्टर स्पेंसर हैच का यह अग्रणी कार्य विशेषज्ञ परामर्श के साथ स्व सहायता की अनिवार्यता तकनीक पर आधारित था। यानी इसमें भी वही बात थी, स्व सहायता यानी अपनी सहायता स्वयं करो। आपको प्रेरित किया जाएगा, आपको जो है जो ऊपर से जो है ऐड दिए जाएंगे, यानी आपको जो है सहायता सपोर्ट पहुंचाया जाएगा। और इसमें जो है बस इतनी सी विशेषता क्या अलग होगी पिछले कार्यक्रम से कि इसमें जो है जो दायरा था विकास का उसको बढ़ाया गया और पांच पक्षीय कार्यक्रम को त्रिस्तरीय विकास के मॉडल पर लॉन्च किया गया था। गांव में YMCA केंद्रों के माध्यम से, YMCA का फुल फॉर्म वही है जो आपने पीछे पढ़ा है, यानी कि यंग मेंस क्रिश्चियन एसोसिएशन, इसी को शॉर्ट में हम YMCA कहते हैं। तो गांव में YMCA केंद्रों के माध्यम से विस्तार सचिव के पर्यवेक्षण में सैकड़ों गांवों को शामिल किया गया। तो YMCA कार्यक्रम के माध्यम से कौन था वहां पर अधिकारी, एक विस्तार सचिव था। इसमें सैकड़ों गांवों को शामिल किया गया। YMCA Geneva Switzerland में जो है इसका हेडक्वार्टर है। इसको इसलिए यहाँ पर लिखना जरूरी था कि आप ये जान सकें कि ये जो संस्था है इसका जो है क्या बैकग्राउंड है। तो ये जिनेवा स्विट्जरलैंड में इसका मुख्यालय है। इसकी स्थापना 6 जून 1844 को लंदन में की गई थी और जॉर्ज विलियम्स ने की थी। इसको जो है नोट कर लीजिएगा। इसके अंतर्गत ग्रामीणों को यह सलाह व सहायता इस प्रकार प्रदान करने का कार्यक्रम था कि वे अपना कामकाज फिर स्वयं करें। यानी गांववासियों को उनको सलाह दे दी जाती थी, उन्होंने कोई समस्या पूछी उनका समाधान बता दिया गया, उनकी आर्थिक मदद कर दी गई या जो है उनको उपकरण उपलब्ध करा दिए गए। तो जो सपोर्ट हो सकता था वो करते थे, लेकिन कुल मिला के जो है उनको स्वयं कार्य करने के लिए प्रेरित किया जाता था। इस परियोजना के पीछे यह भी अवधारणा थी कि सामुदायिक विकास के लिए स्थानीय या सामुदायिक संसाधनों का उपयोग करना आवश्यक है। इस परियोजना के क्या क्या उद्देश्य थे ये हम देखते हैं। तो यहाँ तक हमने ये जाना कि सामुदायिक संसाधनों का उपयोग करना आवश्यक है।
इस परियोजना की ये अवधारणा थी। स्थानीय संसाधनों का उपयोग करके ग्रामीण संसाधनों को विकास करना, ये जो है पहला इसका जो है मोटिव था या उद्देश्य था कि जो वहाँ पर किसी भी गांव में, ग्राम सभा में, ग्राम समाज में जो भी संसाधन उपलब्ध हैं उसका सामुदायिक इस्तेमाल करना। जैसे मान लीजिए अगर एक ट्रैक्टर है किसी के पास, तो उस ट्रैक्टर से जो है सभी का जो है जुताई का काम हो जाए, भले उसके लिए सामुदायिक रूप से जो है पैसा देकर जो है और उसमें जो भी ईंधन लगता है वो सब भरवाया जाए, उसकी मरम्मत कराई जाए। तो यहाँ पर जो है स्थानीय संसाधनों का सामुदायिक उपयोग। फिर लोगों को भागीदारी के लिए प्रोत्साहन करना तथा उन्हें स्वयं निर्णय लेने व कार्य योजना स्वयं तैयार करने के लिए सक्षम बनाना। तो इसमें क्या है, उनको मोटिवेट किया जा गया कि जो है वह प्रोत्साहित कर दिया गया कि वो इस कार्यक्रम में भागीदारी लें और जो कार्य योजना बनाए वो स्वयं बनाए, उसमें जो है सहायता करेंगे और लोग। अपनी सहायता स्वयं करने के लिए प्रेरित करना तथा सबसे गरीब लोगों की तरफ से सबसे पहले ध्यान देना। अपनी सहायता के लिए प्रेरित करना, ये तो हमने इसका मोटिव समझ लिया। सबसे जो गरीब है उसकी सहायता सबसे पहले करना। धर्म व जाति के आधार पर भेदभाव के बिना सब लोगों के लिए काम करना, यानी यहाँ पर जो है सामाजिक जो समावेशन था वो भी था कि जो है धर्म और जाति को कहीं पर आधार नहीं बनाना है, सबके लिए एक समान जो है विकास कार्यक्रम शुरू करना है। और ग्राम विकास के लिए आध्यात्मिक आधार तैयार करना, यानी यहाँ पर जो है आध्यात्मिक आधार के जो है कि किसी को प्रेरित करना है तो आपको आध्यात्म का सहारा लेना पड़ेगा, जो सबसे अच्छा तरीका है। अगली परियोजना हम देखते हैं जिसका नाम दिया गया गुड़गांव परियोजना। ये कब शुरू हुई? 1927 में शुरू हुई। तो गुड़गांव परियोजना 1927 में गुड़गांव जिलों के उपायुक्त यानी डिप्टी कमिश्नर FL Bryan ने शुरू की थी। तो अगर आप ब्रायन भी याद रखते हैं कि अंग्रेज अधिकारी जो कि डिप्टी कमिश्नर थे ब्रायन साहब, उन्होंने इसको शुरू की थी। और सूचना के प्रसार के लिए प्रत्येक गांव के एक ग्राम गाइड को तैनात किया गया। तो इसमें क्या है कि जो भी योजना बने उसका क्रियान्वयन कैसे होना है, और कोई भी अगर हमको सारे गांव में सूचना फैलानी है तो उसके लिए हर गांव में एक गाइड, जिसको नाम दिया गया ग्राम गाइड, तो हर गांव में एक ग्राम गाइड तैयार किया गया। गुड़गांव परियोजना के प्रमुख उद्देश्य परिश्रम, आत्मसम्मान, स्वयं सहायता और परस्पर सहयोग के लिए गुणों का विकास। ठीक है, पिछली योजनाओं जैसा ही है ये। मौसम संबंधी समस्याओं, बीमारी व कीड़ों की रोकथाम के उपायों की जानकारी देकर उन्हें यह समझाना कि हालत में सुधार लाया जा सकता है, क्योंकि उस समय जो है चिकित्सा सुविधाएं बहुत ज़्यादा उन्नत नहीं थी और जो है खेती में जो कीड़े हमारे लिए नुकसानदायक होते हैं, जो फसलों को खा जाते हैं, पत्तियों को खा जाते हैं, फलियों को खा जाते हैं, तो बहुत ज़्यादा इंसेक्टिसाइड या पेस्टिसाइड्स का उस समय यूज भी नहीं होता था। तो उन मौसम के बारे में जानकारी देना कि किस मौसम में कौन सी फसल उगाएं, कब जो है कौन सी फसल का ज़्यादा उत्पादन लिया जा सकता है। उसके अलावा जो फसलों की बीमारियां थी व कीड़ों के बाद की रोकथाम कैसे की जाए, इन सब चीज़ों को समझाकर, मतलब प्राइमरी रूप से उनको शिक्षित करके जो है और उनकी खेती को शुरू करवाना। तो ये जो है क्या हुआ, दो हमने उद्देश्य देखे। आगे चलते हैं। इस परियोजना से लोगों को कृषि की नवीन तकनीकों की जानकारी मिली, यानी नई तकनीकें जो आई उसके बारे में बताया गया। ब्रायन ने कार्यक्रम अपने द्वारा स्थापित अनेक संस्थाओं के सहयोग से चलाए, यानी ब्रायन साहब की बहुत सारी संस्थाएं जो उन्होंने खुद बनाई थी उनका सहयोग लिया इसमें। ग्राम गाइडों के स्काउट, सहकारिता, कृषि, प्राथमिक उपचार, बाल कल्याण, सार्वजनिक स्वास्थ्य, घर व गांव में सफाई, पशुपालन, पशु चिकित्सा का प्राथमिक प्रशिक्षण देने के लिए ग्रामीण अर्थव्यवस्था का विद्यालय स्थापित किया गया। यानी जितनी भी ज़रूरतें थीं लोगों को कृषि के बारे में जानकारी देने के लिए, ग्रामीण स्वास्थ्य के बारे में, जन स्वास्थ्य के लिए, सफाई, पशुपालन, तो इन सब की जानकारी देने के लिए उन्होंने क्या किया, ग्रामीण अर्थव्यवस्था का विद्यालय स्थापित किया। फिर उन्नत किस्म के बीजों, लकड़ी के हल के स्थान पर लोहे के हल और खेतों में सिंचाई के लिए रहट के उपयोग की भी जानकारी दी। अगली योजना पे मूव करते हैं जिसका नाम है बड़ौदा परियोजना। 1932 में प्रारंभ की गई। इस परियोजना जैसा एक कार्यक्रम इससे पूर्व 19वीं शताब्दी के अंत में तत्कालीन बड़ौदा रियासत के एक मंत्री राजा सर टी माधवराज ने अपनी रियासत की प्रजा के लिए कुछ समाज कल्याण उपायों के रूप में चलाया था। यानी उसी जगह पे, उसी स्टेट में इस तरह की एक योजना जो है पहले चलाई जा चुकी थी। इस परियोजना में उस समय तेजी आई जब बड़ौदा के दीवान वीटी कृष्णामाचारी, क्योंकि इन्हीं को जो है इस परियोजना का जो है प्रवर्तक या संस्थापक माना जाता है, तो बड़ौदा के दीवान वीटी कृष्णामाचारी ने YMCA के डॉक्टर स्पेंसर हैच की मदद से ग्रामीण पुनर्निर्माण केंद्रों की स्थापना की। कौन से केंद्र खोले गए? ग्रामीण पुनर्निर्माण केंद्र। पहला केंद्र जो है मार्तंडम के आधार पर 1932 में कोसाला में स्थापित किया गया और ग्राम विकास का यह एक सबसे बड़ा प्रयोग था और ये सैकड़ों गांवों ने चलाया। यानी इसमें जो है मुख्य रूप से क्या प्रयोग किया गया कि ग्रामीण पुनर्निर्माण केंद्र खोले गए। ये केंद्र क्या है? यही जो है सेंटर थे जहां से इस योजना को क्रियान्वित किया गया। सभी को जानकारी दी गई, सभी को प्रशिक्षण दिया गया, शिक्षा दी गई, कृषि के बारे में बताया गया और ये केंद्र ही जो है इसकी रीढ़ बने।
बड़ौदा परियोजना के जो है मुख्य कार्य क्या थे? तो किसानों के दृष्टिकोण में परिवर्तन लाना व उनसे जीवन स्तर को बेहतर बनाने की इच्छा जगाना। यानी आप देख रहे हैं कि जितनी भी इस तरह की शुरुआती परियोजनाएं या योजनाएं रहीं कृषि के विकास में, ग्रामीण के विकास में, उसमें जो सबसे प्राथमिक उद्देश्य था वो था कि किसानों में आत्मविश्वास जगाना और उनके अंतर्गत एक चेतना विकसित करना कि हम जो है कृषि को और उन्नत बना सकते हैं। उसके लिए जो है हमको स्वयं जो है सचेत होकर जो है नई जो टेक्नोलॉजी आ रही है उसके बारे में जानना होगा। लेकिन इसके लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी क्या है कि हमारे स्वयं के अंदर इच्छा होनी चाहिए जिससे कि हम नई चीज़ों को ग्रहण कर सकें। गांव स्तर पर नेतृत्व का विकास करना, ये उसका दूसरा उद्देश्य हो गया। प्रौढ़ शिक्षा, क्योंकि नए लोग जो थे, नए बच्चे थे, थोड़ा सा शिक्षा का प्रसार होने लगा था तो वो पढ़ने लगे थे क्योंकि गांव में विद्यालय थे। लेकिन जो लोग प्रौढ़ हो चुके थे और वही गांव की जो है पूंजी हुआ करते थे, क्योंकि जितना भी गांव का जो है पूरा अनुभव और ज्ञान था वो प्रौढ़ लोगों में था, तो उनको भी शिक्षित करना जिससे कि वो जो है शिक्षा के माध्यम से नई चीज़ों को ग्रहण कर सकें। शुरू में यह परियोजना 10 गांव में चलाई गई, बाद में इसे 35 गांव में लागू किया गया। इससे आर्थिक विकास कार्यक्रम चलाए गए, उनमें घर में बागवानी, उन्नत किस्म के बीजों का वितरण, बुनाई, मुर्गी पालन, मधुमक्खी पालन, कुटीर दस्तकारी का प्रशिक्षण देना शामिल था। यानी इसमें जो कार्यक्रम थे उसमें कृषि के अलावा भी जो गतिविधियां होती हैं, सिलाई, बुनाई, मुर्गी पालन, मधुमक्खी पालन, जितने भी एलाइड उसके जो है चीज़ें हैं, सबको यहाँ पर शुरू किया गया। परियोजना के अन्य कार्यक्रमों में जल सप्लाई व सफाई की बेहतर व्यवस्था, मलेरिया की रोकथाम के उपाय, गांव में सड़कों का निर्माण, प्रौढ़ शिक्षा, सामाजिक तथा आर्थिक बुराइयों से निपटने के लिए कानून बनाना इत्यादि शामिल थे। अब चलिए महात्मा गांधी जी आ गए सेवाग्राम परियोजना लेके 1936 में। तो सेवाग्राम कहाँ पर है, एक मूल प्रश्न ये भी है। ये महाराष्ट्र के वर्धा जिले में एक गांव का नाम है और यहाँ एक प्रसिद्ध आश्रम है जिसे गांधी जी ने स्थापित किया था। पहले इस गांव का नाम क्या था? सेगांव नाम था, और ये सेगांव जो है क्या बन गया? सेवाग्राम बन गया, जिसको गांधी जी ने ही इसका नाम बदल दिया था और सेवाग्राम रख दिया था। सन 1936 में महात्मा गांधी जी ने सेवाग्राम कार्यक्रम की शुरुआत की और उन्होंने सेवाग्राम आश्रम को अपने रचनात्मक कार्यक्रम का केंद्र बनाया। अपने इस कार्यक्रम को सफल एवं प्रभावी बनाने के लिए गांधी जी ने भारतीय ग्रामोद्योग संघ, हिंदुस्तानी तालीम संघ, ऑल इंडिया स्पाइनस एसोसिएशन और कस्तूरबा गांधी संघ आदि स्थापित किए थे।
तो ये सारे संघ स्थापित किए, ये सब चीज़ें हो गई। अब गांधी जी का आप लोग जानते हैं कि उनका दृष्टिकोण क्या था जो है गांव के विकास के बारे में। तो उनकी जो है उनका कहना था कि ग्रामीण लोकतंत्र की स्थापना होनी चाहिए या ग्रामीण गणतंत्र की स्थापना होनी चाहिए, यानी गांव के लोग अपना शासन यानी स्वशासन खुद चलाएं, क्योंकि उस समय पंचायती राज व्यवस्था की शुरुआत नहीं हो पाई थी, लेकिन फिर भी पंच जो प्रधान वाला सिस्टम था वो तब भी जो है लागू हुआ करता था, क्योंकि ये हमारे भारत के गांव की बहुत ही प्राचीन कालीन परंपरा है। उसके बाद जो है उनका फोकस था कि खेती ही जो है देश के विकास की जो है जड़ है, यही उसका मूल है, यहीं से जो है देश का आर्थिक विकास संभव है। और साथ में गांधी जी जो है चूँकि स्वदेशी के समर्थक थे, कुटीर उद्योग के समर्थक थे, तो उनका कहना था कि अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति स्वयं करने के लिए हमको जो है खादी को अपनाना पड़ेगा, साथ में कुटीर उद्योग को जो है अपनाना पड़ेगा और बाहरी चीज़ों पे डिपेंडेंसी को कम करते हुए स्वावलंबी बनने की प्रयास करना पड़ेगा। तो ये सब गांधी जी का था और उन्होंने इसी के माध्यम से बहुत सारे कार्यक्रम चलाए। और यही वो आश्रम है सेवाग्राम, जहाँ से गांधी जी लगभग आखिरी के 10-12 साल रहे हैं। 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन के लिए गांधी जी ने यहीं से बिगुल फूका था। तो ये उनके जीवन में और साथ कर जो है हम भारतीयों के लिए भी जो है एक सम्मान की स्थान रखता है। फिरका विकास योजना ये 1946-47 में चला, जिसमें से इसके लिए अगर कभी आ जाए तो आप 47 भी लिख सकते हैं। 46-47 जब लिखा जाता है या इस तरह से लिखा जाता है तो इसको वित्तीय वर्ष कहा जाता है। तो फिरका का अर्थ क्या है? 5 से 20 तक के गांव का जो समूह होता है उसको हम फिरका कहते हैं। फिरका विकास योजना मद्रास प्रांत में 1946-47 में खादी एवं ग्रामोद्योग को प्रोत्साहन देकर गांव का आर्थिक विकास करने के लिए आरंभ की गई। तो अब ये जो है क्या है, एक सिंपल योजना है। इसका सीधा सा उद्देश्य ये है खादी और ग्रामोद्योग का विकास करना। इसके अलावा आपको याद रखना है कि ये फिरका जो है मद्रास प्रांत में जो है इस योजना को शुरू किया गया था और फिरका का अर्थ होता है 5 से 20 गांवों का एक समूह। इस परियोजना के अन्य उद्देश्य क्या थे? निःशुल्क शिक्षा, बेहतर सड़कें, संचार व्यवस्था, बेहतर सफाई व बेहतर चिकित्सा सुविधा जैसी मूल सुविधाएं उपलब्ध कराना। 1952 के अंत तक यह परियोजना 250 से भी अधिक गांव वाले 50 फिरकों में चल रही थी। तो लगभग 50 फिरकों तक इसका विस्तार हो गया था। कब तक? 1952 तक।
इटावा परियोजना जो अपने उत्तर प्रदेश की परियोजना है, इस परियोजना को उत्तर प्रदेश सरकार ने अक्टूबर 1948 में अल्बर्ट मेयर के निर्देशन में शुरू किया था। यानी इसको हम यह क्या कह सकते हैं कि ये एक सरकारी परियोजना थी जो वहाँ के अधिकारी इटावा के अल्बर्ट मेयर के नेतृत्व में शुरू हुई थी। ग्रामीण नियोजन व विकास में यह एक नूतन प्रयोग था। मेयर ने वर्ष 1948 में उत्तर प्रदेश के जिला इटावा के महेवा ग्राम को केंद्र मानकर उसके आसपास के 64 गांवों को चुना था। यानी महेवा जो अब वहाँ पर एक ब्लॉक है, उस समय वो गांव रहा होगा, तो महेवा गांव और उसके 64 जो है उसके आसपास के गांव को चुना और ग्रामों तथा ग्रामीणों के समन्वित विकास के उद्देश्य से लेकर कई विकास कार्यक्रमों की इसमें शुरुआत की। अल्बर्ट मेयर ने 4 विशेषज्ञों का एक दल बनाया था, जिसमें एक नगर व एक ग्राम नियोजक, एक कृषि विस्तार विशेषज्ञ, एक कृषि इंजीनियर और एक ग्रामीण उद्योग विशेषज्ञ इसमें शामिल था। अब इस योजना के मुख्य उद्देश्य क्या थे? यह पता लगाना कि नए तैयार किए गए तरीके कितनी जल्दी दूसरी जगह विकसित किए जा सकते हैं, ये इसका एक उद्देश्य था। स्थानीय जिला व राज्य स्तर पर आत्मनिर्भरता का विकास करना, कृषि उत्पादन को बढ़ाना व सार्वजनिक स्वास्थ्य तथा प्रौढ़ साक्षरता में सुधार लाना, लोगों द्वारा प्रयोग किए जाने वाले साज सामान प्रौद्योगिकी में सुधार लाना तथा ग्राम स्तर नेतृत्व प्रदान करना। यानी इनका जो है त्रिस्तरीय कार्यक्रम था। गांव में भी आत्मनिर्भरता बढ़ानी है, यानी स्थानीय स्तर पर, फिर उसका जिला स्तर पर, फिर उसको राज्य स्तर तक ले जाना है। कृषि का उत्पादन बढ़ाना, सार्वजनिक स्वास्थ्य और प्रौढ़ शिक्षा, ये तीन जो है इनके विशेष फोकस बिंदु थे। अब इन उद्देश्यों की पूर्ति के लिए क्या क्या किया गया इस योजना में, यानी इटावा परियोजना में, तो उन्नत किस्मों के बीज, रासायनिक उर्वरक, हरी खाद की सप्लाई व सिंचाई की सुविधा उपलब्ध कराई गई, पौध संरक्षण के उपाय, बागवानी विकास व मिट्टी संरक्षण की विधियां शुरू बताई गई, पशुओं की नस्लों में सुधार व रोग नियंत्रण तथा पशुपालन, ऋण उत्पादन, विपणन व सप्लाई के लिए सहकारी समितियों की व्यवस्था। तो आप ये देख सकते हैं, ये तो तीनों उत्पादन और पशुपालन से संबंधित हो गया। यहाँ पर चौथा पॉइंट इसमें बहुत महत्वपूर्ण है कि ऋण उपलब्ध कराना, उत्पादन हुआ, विपणन यानी उसको बेचा कैसे जाएगा, उसके लिए मंडी या किस तरह से, तो उसके लिए सहकारी समितियों की व्यवस्था करना, जो कि जो है इस योजना में एक प्रमुख हाईलाइट था। सफाई और स्वास्थ्य सेवाओं तथा प्रसूति व बाल कल्याण की बेहतर सुविधाएं, सड़कों, जल आपूर्ति, जल निकासी के लिए नालियों या व अन्य सार्वजनिक सेवाओं में सुधार, आवास सुधार। और आठवां क्या था? प्रौढ़ शिक्षा कक्षाएं व प्रशिक्षण शिविर लगाकर सामाजिक शिक्षा कार्यक्रम का विस्तार। यानी हम क्या कह सकते हैं निष्कर्ष में कि जो इटावा परियोजना थी ये एक जो है ग्रामीण विकास की सर्वांगीण विकास परियोजना थी, क्योंकि इसमें किसी एक चीज़ को नहीं टारगेट किया गया या एक लक्ष्य को नहीं रखा गया। इसमें जो है सभी तरफ के, चाहे वो कृषि हो, उसके अलावा जन स्वास्थ्य है, स्वच्छता है, प्रौढ़ शिक्षा है, फिर आवास योजनाएं हैं, यानी इसमें हर तरह के विकास कार्यक्रम एक साथ शामिल किए गए थे। अगली परियोजना क्या है? नीलोखेड़ी परियोजना, जो 1949 की परियोजना है। तो नीलोखेड़ी जो है भारत के हरियाणा राज्य के करनाल जिले में स्थित एक नगर है। इस परियोजना का नाम शरणार्थी पुनर्वास परियोजना भी था और इसे 1943 में आरंभ किया गया था, लेकिन ये पूरी तरह से 1948 में तब लागू हुई जब पश्चिमी पाकिस्तान से आए विस्थापितों के लिए एक नया नगर बसाया गया। तो ये क्या है? ये एक पुनर्वास योजना है, क्योंकि जब 1947 में स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद पाकिस्तान बना द्विराष्ट्र सिद्धांत के आधार पर, तो बड़ी संख्या में जो है पाकिस्तान से शरणार्थी भारत को आए, वही यहाँ से वहाँ भी हुआ। तो जो शरणार्थी आए, अब उनके सामने सभी तरह की समस्या थी, क्योंकि वो अपना घर बार, खेत, व्यापार, जमीन सब छोड़ के आए थे, तो उनको पुनर्वासित करना था। उनके पुनर्वास के लिए जो है ये जो है नीलोखेड़ी परियोजना शुरू की गई, जो कि हरियाणा राज्य के करनाल जिले में शुरू की गई थी। और ये जो है 1948 में लागू की गई, ऐसा यहाँ पर जरूर लिखा गया है, लेकिन इस योजना का जो है जो पूरा सफल क्रियान्वयन है वो 1949 में माना जाता है। 1948 में इसको स्टार्ट किया गया था, तब जो है इसको एक जो है पूरी परियोजना की तरह स्टार्ट ना करके जो है एक केवल शुरुआत की गई थी और 1949 में जो है इसको एक व्यापक पहचान मिल पाई एक परियोजना के रूप में। इस परियोजना के उद्देश्य कौन कौन से थे? विस्थापितों का पुनर्वास, जो सबसे प्राइमरी उद्देश्य था, जो पाकिस्तान से यानी पश्चिमी पाकिस्तान से जो आए थे लोग, उनको विस्थापितों को, रिफ्यूजी को रुकवाना, उनका पुनर्वास करना, शरणार्थियों के श्रम व प्रतिभा के उपयोग से आत्मनिर्भरता प्राप्त करना था। यानी अब जो लोग आए उसमें से कुछ किसान थे, कुछ दस्तकार थे, कुछ किसी और तरह की कलाकारी जानते थे, कुछ मजदूरी कर सकते थे, कुछ और काम कर सकते थे। तो जो जैसा काम कर सकता था उसको वैसी जो है प्रशिक्षण दे के, वैसी सुविधाएं उपलब्ध करा के उनका जो है विकास आत्मनिर्भरता के साथ किया गया। लोगों का मूल आवश्यकताएं पूरी की गई, क्योंकि जब कोई रिफ्यूजी होता है तो रोटी, कपड़ा, मकान, ये तीनों ही जो बेसिक नीड है वो उसके सामने जो है सबसे बड़ी नीड होती है। इस परियोजना के अंतर्गत शरणार्थियों को प्रशिक्षण व रोजगार के अवसर प्रदान करने के लिए प्रशिक्षण व उत्पादन केंद्र खोले गए। 5000 लोगों के लिए मजदूर मंजिल नामक कस्बा बनाया गया। तो पूछा जा सकता है मजदूर मंजिल योजना नामक कस्बा जो है या नामक केंद्र जो है किस योजना में शुरू किया गया था, तो नीलोखेड़ी आपको याद रखना है यहाँ पर। इसमें अस्पताल, स्कूल, प्रशिक्षण के लिए व्यावसायिक तकनीक संस्थान, पशु चिकित्सा व कृषि विस्तार सेवाओं तथा मनोरंजन जैसी सुविधाओं की व्यवस्था की गई, जो कि जो है मजदूर मंजिल में होती थी। प्रत्येक गांव में एक एक विद्यालय था जो सामुदायिक केंद्र के तौर पर कार्य करता था। यानी विद्यालय में शिक्षा तो होती थी, वो सामुदायिक केंद्र का भी यानी कम्युनिटी सेंटर के तौर पे भी काम करता था। इस विद्यालय में कृषि, पशुपालन व स्थानीय दस्तकारी का प्रशिक्षण दिया जाता था। उत्पादन, सप्लाई व बिक्री के लिए सहकारी समितियां गठित की गई थीं। अब एक और जो है सेवा शुरू की गई थी जिसका नाम था भारतीय ग्राम सेवा। तो ये भारतीय ग्राम सेवा क्या है? ये कोई सिविल सर्विसेज जैसी सेवा नहीं है। ये जो है 1945 में शुरू की गई थी। न्यूयॉर्क के आर्थर टी मोसर और VN Gupta ने 1945 में भारतीय ग्राम सेवा स्थापित की थी, जिसका उद्देश्य क्या था? ग्रामीणों को अपने गांव से ही स्वयंसेवी नेता और स्थानीय एजेंसियों को विकसित कर उनको स्वयं या दूसरों की सहायता करने योग्य बनाकर सर्वोत्तम निकालने में सहायता करना। यानी ये जो ग्राम सेवा थी जो है भारतीय ग्राम सेवा, इसका उद्देश्य क्या था कि हम जो है गांव लेवल पर ही जो कुछ लीडरशिप को तैयार करें, कुछ नेताओं को तैयार करें जो आगे चल के जो है स्थानीय एजेंसियों को विकसित कर सकें और जो है ग्रामीण विकास में अपना योगदान दे सकें। इसका मुख्य लक्ष्य जो है गांव के विकास में सरकार की सहायता करना था। यानी सरकारी योजनाएं जो लागू हो रही थी, चालू हो रही थी, उसको जो है स्थानीय स्तर पे एक नेतृत्व की आवश्यकता थी, क्योंकि सरकारी सिस्टम तो अपना काम कर ही रहा था, सरकार के अधिकारी भी जो है हर चीज़ को पर्यवेक्षण करते हैं, देखते हैं क्रियान्वयन हो रहा है योजना के कि नहीं हो रहा है, लेकिन गांव के लोग स्वयं भी जो है इस चीज़ को रियलाइज़ करें तो गांव में ही एक लीडरशिप नेतृत्व बनाकर जो है जिससे वो योजनाओं का बेहतर जो है क्रियान्वयन और प्रबंधन हो सके। इस संगठन की शाखाएं लखनऊ और इटावा यानी उत्तर प्रदेश में थी और ये संगठन अमेरिका में प्रेसबाइटेरियन चर्च से संबंधित था। 15 गांवों के निवासी इस विकास प्रयास से लाभार्थी हुए थे। यानी जो है इसका दायरा बहुत बड़ा नहीं था, लेकिन लखनऊ और इटावा में जो है ये चलाया गया था। तो ये भी आपको याद रखना है भारतीय ग्राम सेवा के बारे में।
अब जो है हम आते हैं जो सबसे बड़े जो है आंदोलन हुए ग्रामीण विकास के संदर्भ में। अगर हम बात करें ग्रामदान व भूदान, या क्रम से कहें तो भूदान और ग्रामदान। भूदान कब आया? 1951 में आया। ग्रामदान योजना या आंदोलन 1952 में आया। तो इसको परियोजना से ज़्यादा जो है एक आंदोलन कहना उचित होगा, क्योंकि इसको जो है पूरे देश में एक आंदोलन की तरह चलाया गया। अब ये जो है 50-51 की हम बात कर रहे हैं, जब देश स्वतंत्र हो चुका था, अपना संविधान, अपना गणतंत्र सब लागू हो चुका था। ऐसे में क्या था कि बड़े बड़े पुराने जमींदार थे, उनके पास जो है बहुत बड़ी बड़ी संपत्तियां थीं, तो जमींदारी चली रही थी। जमींदारी उन्मूलन के लिए जो है विभिन्न कानून जो है लागू हुए थे, बनाए गए थे। तो ये सोचा गया, आचार्य विनोबा भावे ने ये सोचा जो है गांधी जी के ही विचारों को आगे बढ़ाते हुए कि क्यों ना जो है जो बड़े बड़े जमींदार हैं, जो बड़े बड़े जो है जिनके पास बड़े बड़े भूखंड हैं, उनसे हम गांव और जो है भूमि मांगे दान में, और वो दान में प्राप्त हुई भूमि को जो है हम उन व्यक्तियों को, उन किसानों को दे दें जो भूमिहार हैं, जिनके पास भूमि नहीं है, या जो है वो दूसरे के खेतों में मजदूरी का काम करते हैं, उनके पास स्वयं जो है भूमि नहीं है। तो इस जो है सोच के साथ जो है इस आंदोलन को, इस योजना को शुरू किया गया था। अब इसके बारे में कुछ पॉइंट्स देखते हैं। ग्रामीण विकास के बारे में गांधी जी के काम व विचारों को उनके अनुयायियों ने जारी रखा। आचार्य विनोबा भावे ने भूदान व ग्रामदान आंदोलन शुरू किया। स्वतंत्रता के बाद लगभग 57% कृषि योग्य भूमि कुछ जमींदारों के पास थी। तो आप सोच सकते हैं कि केवल कुछ जमींदारों के पास ही पूरी कृषि योग्य भूमि जो है का 57% उन्हीं के पास था और बाकी जो है सब लोगों में वितरित थी। विनोबा भावे का मानना था कि भूमि का वितरण सरकार कानून बनाकर ना करे, अपितु देश भर में एक ऐसा आंदोलन चलाया जाए जिससे ऐसे जमींदार जिनके पास आवश्यकता से अधिक भूमि है, स्वेच्छा से जरूरतमंद किसानों को वो भूमि सौंप दें। अब भूदान आंदोलन या परियोजना क्या है, इसको और विस्तार में देखते हैं। इस भूदान आंदोलन का प्रारंभ बहुत उत्साहजनक रहा और प्रथम 2 वर्षों में ही यानी 1952 से 54 के बीच में 12 लाख हेक्टेयर जमीन जो है दान में मिल गई। जमींदारों ने जो है इसको ध्यान दे दिया। इसमें से अधिकांश भूमि बिहार में, क्योंकि बिहार में जो है ये आंदोलन सबसे ज़्यादा प्रभावशाली ढंग से चला था। इस आंदोलन के अंतर्गत 1967 से 5,76,000 भूमि मालिक से करीब 17 लाख हेक्टेयर भूमि मिल चुकी थी। यानी 1967 तक की बात करें तो 17 लाख हेक्टेयर भूमि जो है ग्राम भूदान में प्राप्त हो चुकी थी। ग्रामदान आंदोलन अगला जो आंदोलन है, इसका प्रारंभ 1952 में उत्तर प्रदेश के हमीरपुर जिले के मंगरोठ गांव से हुआ था। और जो भूदान है उसका जो है आपने पढ़ा ही होगा। तो जो भूदान आंदोलन था ये जो है तत्कालीन आंध्र प्रदेश के तेलंगाना क्षेत्र के जो है पोचमपल्ली नामक स्थान से शुरू हुआ था। इसी प्रकार जो ग्रामदान है ये 1952 में उत्तर प्रदेश के हमीरपुर जिले के मंगरोठ नामक जो है ग्राम से इसकी शुरुआत हुई थी। इस आंदोलन में 1955 के दौरान उड़ीसा में आचार्य विनोबा भावे की पद यात्रा के दौरान तेजी आई, जब 26 ग्रामदान जो है प्राप्त हुए। 20 जनवरी 1969 तक 86,709 ग्राम गांवदान में प्राप्त हो चुके थे और सबसे अधिक ग्रामदान बिहार और उसके बाद जो है उत्तर प्रदेश, उड़ीसा व तमिलनाडु में हुए थे। भूदान और ग्रामदान में बेसिक अंतर क्या है कि भूदान में जमीन व्यक्ति से प्राप्त होती है। कोई जमींदार है उसने जो है अपनी जमीन दे दी तो वो एक व्यक्तिगत संपत्ति को उसने दान कर दिया, जबकि ग्रामदान जो है पूरे समुदाय की ओर से होता था, यानी पूरा का पूरा जो ग्राम समुदाय है वो एक साथ मिलकर जो है ग्रामदान करता था। भूदान में जमीन का व्यक्तिगत स्वामित्व जो है कायम रहता था, जबकि ग्रामदान में भूमि का स्वामित्व ग्राम समुदाय को सौंपा जाता था। और भूदान में लाभार्थी या तो कुछ व्यक्ति या फिर कई व्यक्ति होते थे, जबकि ग्रामदान में सारा ग्राम समुदाय जो है लाभार्थी होता था। तो बस दोनों में आप फर्क समझ गए होंगे कि जो भूदान होता था वो व्यक्तिगत स्तर पर होता था और ग्रामदान में जो है पूरा समुदाय या पूरे ग्राम का दान जो है सामुदायिक तौर पर किया जाता था। प्रारंभ में ग्रामदान की परिभाषा इन शब्दों में की गई थी। क्या थी? अगर किसी गांव के करीब 80% भूमि मालिक अपनी जमीन देने को तैयार हों और अगर यह जमीन उस गांव की कुल भूमि का 51% से कम ना हो तो इसे ग्रामदान माना जाएगा। तो ये उस समय जो है परिभाषा बनाई गई थी। हालांकि ये कोई कानून तो था नहीं, क्योंकि ये तो स्वैच्छिक दान था, लेकिन 1965 में इस परिभाषा में परिवर्तन किया गया, क्योंकि यह देखा गया कि भूमि मालिक अपनी सारी जायदाद गांव के नाम कर देने को तैयार नहीं होते थे। उनको लगता था कि हम अपना सब कुछ क्यों दे दें, तो ज़रूरी नहीं था। उसके बाद जो बदला गया, 51% वाला और ये 80% वाला जो है ये कॉन्सेप्ट हटा दिया गया। यानी अगर गांव के लोग मिलकर ये डिसाइड कर लीजिए, मान लीजिए कोई बड़ा गांव है और वहाँ पर जो है 10-20 हेक्टेयर ज़मीन कहीं बाहर गांव के किनारे पड़ी हुई है, तो एक साथ जो है सबने एक निर्णय करके उसको जो है दान कर दिया और उस पर जो है उन लोगों को बसा दिया जाता था जिनके पास जो है भूमि नहीं होती थी या जिनके पास जो है कृषि योग्य जो है ज़मीन नहीं होती थी।
इसीलिए तब खेती योग्य जमीन का केवल 20वां भाग ही सभी भूमि मालिकों से दान में लेना तय किया गया। जब परिभाषा बदली गई तो ये कहा गया कि केवल 20वां भाग ही लिया जाएगा, वो भी खेती योग्य जमीन का। इस जमीन का स्वामित्व ग्राम सभा को जो सौंपा जाना था और खेती की 1/4 उपज जो है ग्राम निधि में दी जानी थी। तो ये जो है कुछ अच्छे प्रावधान बनाए गए कि उस ज़मीन पर जो खेती होगी उसका जो है 1/4 उपज जो है ग्राम निधि को दान कर दिया जाएगा, जिससे गांव की व्यवस्था भी चलती रहे। तो दोस्तों इस तरह से आज हम लोगों ने स्वतंत्रता के पूर्व की और स्वतंत्रता के बाद तक की जो है कुछ योजनाएं जो प्रमुख हैं, जिनका ऐतिहासिक महत्व भी है और जिनसे सीख लेकर ही जो है नए भारत में, स्वतंत्र भारत में जो है योजना आयोग के माध्यम से और आगे जो है विभिन्न योजनाओं को लॉन्च किया गया। तो अब हम अगले लेक्चर में देखेंगे कि किस तरह से जो है स्वतंत्रता के बाद यानी 1952 से लेके जो है यानी सामुदायिक विकास कार्यक्रम जो सबसे बड़ा, सबसे पहला कार्यक्रम था ग्रामीण विकास के क्षेत्र में, वहाँ से लेकर और उसके आगे तक कौन कौन सी योजनाएं लॉन्च हुई, उनकी क्या मेरिट्स थी, क्या डिमेरिट्स थी, तो आगे के लेक्चर्स में इसको हम समझेंगे। तो आज के लिए मित्रों इतना ही। नमस्कार, धन्यवाद।
क्या आप राजस्व लेखपाल भर्ती परीक्षा 2020 के लिए तैयारी कर रहे हैं? तो जुड़िए हमारे 90 दिन के क्रैश कोर्स प्रोग्राम से। इस क्रैश कोर्स का उद्देश्य छात्रों को घर बैठे राजस्व लेखपाल परीक्षा की संपूर्ण तैयारी करवाना है। वीडियो लेक्चर्स, नोट्स और टेस्ट सीरीज के माध्यम से लेखपाल के पूरे पाठ्यक्रम को पढ़ाना और अभ्यास कराना ही हमारा लक्ष्य है, जिसमें आपको मिलेंगे राजस्व लेखपाल के संपूर्ण पाठ्यक्रम को कवर करने के लिए अनुभवी शिक्षकों द्वारा वीडियो लेक्चर्स। साथ ही मिलेगा वीडियो लेक्चर्स में पढ़ाए गए टॉपिक्स का टॉपिक वाइज नोट्स PDF में। वीडियो लेक्चर्स ज्वाइन करने वाले छात्रों को फ्री टेस्ट सीरीज, जिसमें कि 10 ऑनलाइन टेस्ट और उनकी व्याख्यात्मक हल वाली PDF होगी, दी जाएगी। ध्यान दें, यह टेस्ट सीरीज परीक्षा से 1 से 1.5 माह पूर्व शुरू होगी। 10 मई से ऑनलाइन वीडियो क्लासेस स्टार्ट होंगी तथा शुरुआती दिनों में आपको 2 वीडियो क्लासेस दी जाएंगी, जिसकी संख्या धीरे धीरे बढ़ाई जाएगी। वीडियो लेक्चर्स में किसी भी एक विषय के टॉपिक के पूरा होते ही उस टॉपिक की PDF revision करने के लिए दी जाएगी। वीडियो लेक्चर्स में आपके प्रश्नों एवं डाउट्स का निराकरण संबंधित शिक्षक द्वारा एक ही वीडियो में अलग से वीडियो बनाकर किया जाएगा।
जिन आशंकाओं का निवारण व्यक्तिगत रूप से किया जा सकता है, उनके लिए व्यक्तिगत मार्गदर्शन भी दिया जाएगा। सभी वीडियो लेक्चर्स पहले से ही रिकॉर्डेड होंगे तथा लाइव क्लास नहीं होगी, जिससे छात्र अपनी सुविधा के अनुसार किसी भी समय वीडियो लेक्चर्स को देख सकेंगे। वीडियो लेक्चर्स एंड्रॉयड ऐप के माध्यम से आपको दिए जाएंगे तथा वीडियो को ऐप में ही डाउनलोड कर कितनी भी बार देखने की सुविधा मिलेगी। करंट अफेयर्स से संबंधित वीडियो परीक्षा की निर्धारित तिथि से 20 दिन पहले दिए जाएंगे। यदि परीक्षा के पाठ्यक्रम में कोई बदलाव आता है तो हम उस बदलाव के अनुसार कोर्स को भी अपडेट करेंगे। ये हमारी नैतिक जिम्मेदारी भी है। तो जुड़िए हमारे राजस्व लेखपाल भर्ती परीक्षा 2020 के 90 दिन के क्रैश कोर्स प्रोग्राम से। अधिक जानकारी के लिए 9506742546 पर लेखपाल लिखकर WhatsApp करें या कॉल करें।